फाइनली एलोन मस्क की कंपनी SpaceX और Starlink जिस प्रोजेक्ट पे एक साथ काम कर रही थी, जो कि India में सैटेलाइट के जरिए इंटरनेट पहुंचाने का काम था, उन्होंने बोला है कि हम लोग जनवरी 2022 तक हम लोग लाइसेंस ले लेंगे। तो सवाल उठता है कि क्या अभी तक ये लोग बिना लाइसेंस को ऑपरेट कर रहे थे? देखिए नहीं, ये लोग लाइसेंस के बिना ऑपरेट नहीं कर रहे थे। करीब करीब मैं आपको बता रहा हूँ, खबर है 27 नवंबर का, जब Indian Government ने बोल दिया कि देखो भैया तुम लोग यहाँ पे जो प्री बुकिंग कर रहे हो अपना satellite broadband service का, इसको बंद करो क्योंकि तुम्हारे पास लाइसेंस नहीं है। और उसके बाद एलोन मस्क की कंपनी Starlink के तरफ से India में जो उनका हेडक्वार्टर है उनके तरफ से ये रिप्लाई आया कि ठीक है भैया हम लोग ले लेंगे जनवरी का एंड तक 2022 में। और ये आप देख सकते हैं गैजेट 360 का ये एक कटिंग है। अब आप जानिए कि Starlink क्या है। देखिए Starlink क्या करती है कि स्पेस में ढेर सारा सैटेलाइट भेजती है और उसी सैटेलाइट के जरिए इंटरनेट देती है। हम लोग को बस एक एंटीना खरीदना होगा और उसी एंटीना के जरिए हम लोग को सैटेलाइट मिल जाएगा, कह सकते हैं इंटरनेट मिल जाएगा। और ये हम लोग के लिए बहुत आसान होगा क्योंकि आजकल का broadband service मतलब कह सकते हैं भरोसेमंद नहीं है, पर इनका जो है ये भरोसेमंद होगा क्योंकि ये डायरेक्ट सैटेलाइट से आ रहा होगा। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह से आपका टीवी में जो चैनल चलता है वो सैटेलाइट के जरिए चलता है। अब आगे चलते हैं। इनका warning के बाद ये जो पार्टिकुलर लाइसेंस वाला माजरा है, इन्होंने बोला है कि हम लोग अगला साल लेंगे, जनवरी का लास्ट तक, थर्टी फर्स्ट जनवरी तक अप्लाई कर देंगे और हो सके तो ले भी लेंगे, इनका ये कहना है। अब जानिए कि एलोन मस्क का इसमें कोई रोल नहीं है, उन्होंने ऐसा कोई ट्वीट नहीं किया है। ये सारा चीज़ माजरा है एक लिंक्डइन पोस्ट के जरिए शुरू हुआ है और ये संजय भार्गव ने कहा है, जो कि Starlink के डायरेक्टर है, India का जो डिपार्टमेंट है उसकी ये डायरेक्टर है। और असल में ये है कौन एक्चुअली जो इसके इतना बड़ा कंपनी के डायरेक्टर बन के? देखिए ये जो है ये Starlink कभी के अभी के लिए तो डायरेक्टर है, लेकिन इनका जो एक बहुत बड़ा रोल था SpaceX और पेपाल, जब एलोन मस्क पेपाल स्टार्ट किए थे उस वक्त ये उनका वहाँ पे बहुत बड़ा रोल में प्ले कर रहे थे। और जब पेपाल को बाद में खरीद लिया गया उस वक्त कह सकते हैं कि ये वहाँ पे साथ में थे, लेकिन उसके बाद अलग हो गए। लेकिन अब जब वापस एलोन मस्क को जरूरत पड़ा तो उन्होंने इन्हें एक अपॉर्चुनिटी देते हुए India में Starlink का हेड बना दिया है। अब जानिए कि जो Starlink है ये इंटरनेट देने वाली सैटेलाइट है, इसमें सारा जितना भी पार्ट पुर्जा लगता है वो Starlink कंपनी बनाती है, पर उस पार्टिकुलर सैटेलाइट को स्पेस तक पहुंचाने का काम Starlink खुद नहीं करती है, वो SpaceX करता है, जो कि सैटेलाइट को भेजता है रॉकेट के जरिए और रॉकेट को वापस बुला लेता है। इसके अलावा इनका जो एम था 2000 Starlink का सैटेलाइट को स्पेस में भेजना, 2 लाख सैटेलाइट को स्पेस में भेजना और 2 लाख कह सकते हैं इंडियन घर में इंडियन डिवाइस को इंस्टॉल करवाना 2 दिसंबर 2022 से पहले पहले, ठीक। और इन्होंने 5000 का प्री ऑर्डर ले लिया, जिसका सरकार ने आके बीच में इनका बाधा डाल दिया। अब सवाल उठता है कि ये हम लोग के लिए अच्छा है या गलत? आप मुझे comment सेक्शन में बताइए, क्योंकि मैं अपना विचार बताऊंगा तो हो सकता है आपको ठीक ना लगे।
देखिए, कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये दोनों के लिए बम बम ऑफर है, क्योंकि कह सकते हैं कि मुकेश अंबानी जो है भारत के, वो क्या कर रहे हैं, समुद्र के नीचे लाइन बिछा रहे हैं इंटरनेट देने के लिए पूरा विश्व में, ठीक। अब जब वो समुद्र के नीचे लाइन बिछा रहे हैं इंटरनेट देने के लिए, तो यहाँ पे एलोन मस्क क्या कर रहे हैं कि स्पेस में सैटेलाइट बिछा रहे हैं और ये समुद्र के नीचे तार बिछा रहा है एलोन मस्क, क्या कह सकते हैं मुकेश अंबानी। मुझे जहाँ तक लगता है कि मुकेश अंबानी ओल्ड टेक्नोलॉजी के साथ जा रहे हैं और एलोन मस्क न्यू टेक्नोलॉजी के साथ जा रहा है। और इसमें देखना यह है कि सस्ता कौन देता है, क्योंकि इंडियन यूजर वहीं जाएंगे जहां सस्ता जाता है। और दोनों के लड़ाई के बीच में कह सकते हैं कि हम लोग जैसे कस्टमर का बम बम है, पर दिक्कत यहाँ पे ये है कि India का कहीं मुकेश अंबानी हार ना जाए, इसमें कोई आगे चल के दिक्कत ना आए और ऐसा ना हो कि रिलायंस कंपनी का दिवालिया निकल जाए। उस चीज़ का दिक्कत है, क्योंकि जितना फ़ायदा हम लोग को नहीं होगा उससे ज़्यादा नुकसान हो जाएगा अगर रिलायंस कंपनी डूब जाए तो। और आप मुझे अपना विचार वैसे बताइए, और इसके अलावा आपने मुझे इतना समय दिया उसके लिए थैंक यू वेरी मच।